साथियों, ओडिशा के अतीत को आप खंगाले, आप देखेंगे कि उसमें हमें ओडिशा के साथ साथ पूरे भारत के इतिहासिक सामर्थे की भी दर्शन होते हैं, इतिहास में लिखीते सामर्थे वत्मान और भविश्य की सम्भावनाव से जुड़ा हुआ है, भविश्य के लिए हमारा प्रत्रशन करता है, आप देखें ओडिशा के विशाल, समुत्री, सीमा, एक समय भारत के बड़े-बड़े पोक्स और आंतर राष्टे व्यापार का केंद्र हुआ करती थी, इंडोनेशा, मलेशिया, थाइलेंड, म्यामार और स्री लंका जैसे देश्य के साथ यहां से जो व्यापार होता था, वो ओडिशा और भारत की समुर्दी का बहुत बड़ा कारण था। व्यापारी आफरिका तक व्यापार करते से, तभी तो जिराब की बात आई होगी, उस हमें तो वाट्सअप था नहीं, बड़ी संख्या में ओडिशा के लोग व्यापार के लिए दूसरे देशों में रहते भी थे, उन्हें दरियापारी ओडिया कहते थे, ओडिया से मिलत जुलती जुलती स्क्रिप्स कितने ही देशों में मिलती हैं, इतिहास के जानकार कहते हैं कि समराट असोग ने इसी समूदरी व्यापार पर अधिकार हाशिल करने के लिए कलिंग पर आकरमन किया था, इस आकरमन ने समराट असोग को धम अशोग बना दिया, और एक तरह से ओडिशा व्यापार के साथ साथ भारत से बहुत संस्कृति के प्रसार का मध्यम भी बना साथियों उस दौर में हमारे पास जो प्राकृतिक समसादन थे वो प्रकृति ने हमें आज भी दिये हैं हमारे पास आज भी इतनी व्यापक समुद्री सीमा है मान भी ये समसाधन है व्यापार की संभावना है साथ ही आज हमारे पास आधुनिक विज्ञान की ताकत भी है अगर हम अपने इस प्राचिन अनुभवों और आधुनिक संभावनाओं को एक साथ जोड़ दे तो ओड़ी सा विकास की नई उंचाई पर पहुँच सकता है आदेश इस दिशा में गंबीर प्रयास कर रहा है और अधिक प्रयास करने की दिशा में भी हम सजग है